हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित और आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको one ui 6 के Control Centre और one ui 7 के Control Centre की चेंजेस के बारे में बताने वाला हूँ। जो छोटे चेंजेस हुए हैं Control Centre में दोनों के, उन्हीं के बारे में आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। और गाइस अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस चलते हैं one ui 7 और one ui 6 के Control Centre की चेंजेस की तरफ। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं क्विक सेटिंग की, one ui 7 की और one ui 6 की। तो गाइस one ui 7 में आपको नेटवर्क और बैटरी इंडिकेटर कंपोनेंट देखने को मिल जाते हैं। और गाइस इस न्यू सॉफ्टवेयर में आपके बैटरी परसेंटेज आपके आइकन के अंदर देखने को मिलती है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मेरे पास फ़ोन है शाओमी का, यहाँ वो बैटरी परसेंटेज इसके आइकन के अंदर देखने को मिलती है। तो गाइस ये आपको one ui 7 में देखने को मिलता है। और गाइस बात करें one ui 6 की, तो गाइस आपको one ui 6 में जो बैटरी परसेंटेज है वो आपको इसके बाहर देखने को मिलती है। जैसे कि ये आइकन है ना बैटरी का, इसमें आपको बाहर देखने को मिलती है one ui 6 में। बट one ui 7 में ये चेंजेस किया गया है, आपको जो बैटरी की परसेंटेज है वो आपको बैटरी के आइकन के अंदर ही देखने को मिलती है। और गाइस बात करें और न्यू क्विक सेटिंग की, तो गाइस जो आपका वाईफाई और ब्लूटूथ का टाइल्स है वो आपको फीचर किया गया आपके फर्स्ट रो में Control Centre के क्विक सेटिंग के तौर पर। और गाइस आपको एक रिफ्रेश डिजाइन दिया गया है और आपको कॉर्नर कर्वेचर दिया गया है इस न्यू Control Centre में, जो आपको one ui 7 में देखने को मिलता है। और गाइस वही बात करें one ui 6 के पैनल की, तो गाइस आपको जो पैनल है वो स्क्वायर टाइटल में देखने को मिलते हैं और कर्व कॉर्नर में देखने को मिलते हैं। और गाइस बात करें लेआउट की, तो गाइस आपको सेटिंग देखने को मिल जाती है फोर इंटू टू के अरेंजमेंट की। और गाइस one ui 6 के लेआउट में आपको 12 टॉगल्स देखने को मिलते हैं। और गाइस वहीं बात करें अब one ui 6 के की डिस्प्ले की सेटिंग की तरफ, तो गाइस आपको इसमें की डिस्प्ले सेटिंग आपको एक सेपरेट लेआउट में देखने को मिलती है। ब्राइटनेस स्लाइडर भी आपको देखने को मिल जाता है, आई कंफर्ट सील्ड भी आपको डार्क मोड स्विच भी देखने को मिल जाता है आपको इस लेआउट में। और गाइस आपको दो बिग टाइल्स देखने को मिलती है, स्मार्ट व्यू की और डिवाइस कंट्रोल की। जैसे कि मैं आपको इमेजेस के तौर पर दिखा देता हूँ, ये जो इसमें है ये है one ui 7 control centre और ये है one ui 6 Control Centre. तो गाइस ये जो आपको ये स्मार्ट व्यू है ये आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि ये नीचे है, अभी जूम नहीं हो रहा है, बट ये जो नीचे दो टॉगल देखने को मिल जाती है one ui 6 का Control Centre है। यहाँ आपको स्मार्ट व्यू सेपरेट देखने को मिल जाता है और डिवाइस कंट्रोल का आपको अलग देखने को मिल जाता है। तो गाइस ये one ui 6 का Control Centre है और यह one ui 7 का Control Centre है। यहाँ आप खुद ही देख सकते हो कितना ज़्यादा चेंजेस हैं। और गाइस बात करें one ui 7 की, तो गाइस आपको स्प्लिटर डिस्प्ले का लेआउट देखने को मिल जाता है दो डिफरेंट लेआउट में। तो गाइस पहले आपको ब्राइटनेस का फीचर देखने को मिल जाता है, यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ आपको ब्राइटनेस का फीचर देखने को मिल जाता है।
और गाइस आपको आई कंफर्ट शील्ड और डार्क मोड भी देखने को मिल जाता है। और गाइस आपको दोनों का अलग अलग सेपरेट देखने को मिलता है। तो गाइस ये आपको देखने को मिल जाता है one ui 7 के Control Centre में। और गाइस बात करें नेक्स्ट चीज़ की, तो गाइस आपका वॉल्यूम एडजस्टमेंट बार, तो गाइस और आपका साउंड सेटिंग आपको अलग देखने को मिल जाती है एक सेपरेट टॉगल्स में। यहाँ आप देख सकते हो अपने Control Centre में one ui 7 control centre काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है one ui 6 के Control Centre से। तो गाइस ये कुछ की चेंजेस आपको देखने को मिल जाते हैं one ui 7 के Control Centre में और one ui 6 के Control Centre में। तो guys one ui 7 control centre थोड़ा एडवांस किया गया है, बहुत यहाँ कुछ चेंजेस करे गए जो मैंने आपको बता दी इस वीडियो में। यहाँ आप देख सकते हो one ui 7 control centre काफ़ी ज़्यादा यूनिक देखने को मिलता है one ui 6 के Control Centre के अपोजिट। तो गाइस ये तो कुछ की चेंजेस जो आपको one ui 7 और one ui 6 के Control Centre में देखने को मिल जाती है। तो गाइस आपकी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.